Hello friends, very good morning, welcome back to YouTube channel technical vlogger. I hope कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं CGHS facility के बारे में, जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ को मिलती है। फ्रेंड्स, इस वीडियो को बनाने के दो रीज़न हैं। पहला रीज़न ये कि कुछ सब्सक्राइबर्स ने कमेंट किया था कि सर आप CGHS facility के बारे में एक डिटेल वीडियो बनाइए, और दूसरा रीज़न ये है कि फ्रेंड्स कुछ यूट्यूबर हैं जो कि कुछ जॉब प्रोफाइल में बता रहे हैं कि इस डिपार्टमेंट में CGHS facility मिलती है और इससे मतलब जो कि काफ़ी अच्छी बात है। मैटर अगर आपको अच्छे से नहीं मिल रहा है तो थोड़ा सा स्टडी कर लीजिए, लोगों को कंफ्यूज मत कीजिए कि आपकी बात मान के, क्योंकि आपकी बात मान के वो अपना फ्यूचर डिसाइड करने वाले हैं। तो इसलिए फ्रेंड्स मैंने सोचा कि CGHS facility के बारे में एक वीडियो बनाना चाहिए। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले कर लेते हैं CGHS facility का थोड़ा सा इंट्रोडक्शन कि ये क्या चीज़ है और किस तरह की फैसिलिटीज़ है। तो CGHS यानी कि central government employee health scheme. तो फ्रेंड्स इसके नाम से ही आपको पता है कि ये जो स्कीम है सारे सेंट्रल एम्प्लॉयज़ के लिए है, बट कुछ यूट्यूबर ऐसे हैं कि जो बता रहे हैं कि बस सिर्फ इस डिपार्टमेंट के लिए ये medical facility अवेलेबल है और इसमें आप फ्री में इलाज करवा सकते हैं वगैरह वगैरह। तो फ्रेंड्स ये एक स्कीम है जो भारत सरकार द्वारा दी जाती है सारे सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय को, एक्सेप्ट रेलवे, क्योंकि फ्रेंड्स रेलवे के लिए अलग से फैसिलिटी अवेलेबल है, रेलवे हॉस्पिटल्स हैं वो उनमें इलाज करवाते हैं। बाकी जो रेलवे का हेडक्वार्टर है वहाँ के जो एम्प्लॉय हैं वो भी CGHS से ही कवर्ड होते हैं। तो फ्रेंड्स इस फैसिलिटी के अंडर में जो गवर्नमेंट एम्प्लॉय है वो और उसके डिपेंडेंट फैमिली मेम्बर्स को गवर्नमेंट मुफ्त में इलाज प्रोवाइड करवाती है। तो फ्रेंड्स अब ये जान लेते हैं कि डिपेंडेंट वर्ड का मतलब क्या है, कौन कौन फैमिली में कौन कौन डिपेंडेंट होता है। तो जब आप जॉब पे जाते हो स्टार्ट में आपसे डिटेल्स फिल करवाई जाती हैं, तो वहाँ पे आप शो करते हो कि मेरे ऊपर कौन कौन डिपेंडेंट है, मतलब आपकी जो फादर मदर है उनकी इनकम कितनी है और वो इकोनॉमिकली आप पे डिपेंड है कि नहीं है। अगर आप वहाँ पे शो करते हो कि उनकी जो इनकम है वो बिल्कुल कम है और वो मेरे ऊपर डिपेंड है, मैं उनका खर्चा चलाता हूँ, तो फादर मदर डिपेंड हो गए, साथ में वाइफ है वो डिपेंड होती है। वाइफ के अलावा फ्रेंड्स दो बच्चे डिपेंड होते हैं। बॉयज़ 18 साल तक आप पे डिपेंड रहता है और गर्ल्स जब तक उसकी शादी नहीं हो जाती। अगर आपकी कोई सिस्टर है अनमेरिड तो वो भी आप पे डिपेंड है, और अगर आपकी कोई विडो सिस्टर है तो वो भी आपकी डिपेंडेंट होती है। तो फ्रेंड्स ये होती है फैमिली का मतलब जो आप पे डिपेंड आप दिखा सकते हो, भाई को आप नहीं दिखा सकते हो। बाकी अगर आप सन को दिखा रहे हो तो 18 के बाद वो आप पे डिपेंड नहीं रहता है। तो फ्रेंड्स इसके बाद में हम बात कर लेते हैं सब्सक्रिप्शन की, कि क्या हमको इसके बदले कुछ चार्ज भी देना पड़ता है क्या। ग्रेड पे 1800 से लेके ग्रेड पे 2800 तक आपके कटते हैं 250 रुपये पर मंथ। तो अगर आप ग्रेड पे 4200 पे चले जाते हो तो आपका सब्सक्रिप्शन कटेगा मंथली 450, 4500 से 5400 के लिए ये 650 है और 5400 से ऊपर वालों के लिए 1000 रुपये पर मंथ है। तो फ्रेंड्स, इसके बाद में हम बात कर लेते हैं कि हम कौन कौन से हॉस्पिटल में अपना इलाज करवा सकते हैं। तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने बहुत सारे हॉस्पिटल CGHS से कवर्ड किए हैं, आप उनकी साइट पे जाके देख सकते हैं, हॉस्पिटल की भी, CGHS की साइट पे भी कि कौन सा हॉस्पिटल है आपके नियर बाई में वो CGHS से कवर्ड है, उसी में जाके आप अपना इलाज करवा सकते हो। वैसे फ्रेंड्स मैं बता दूं, हर दूसरा हॉस्पिटल मतलब 60% हॉस्पिटल्स CGHS facility से कवर्ड है और जो नए हैं वो भी धीरे धीरे कवर्ड हो रहे हैं। इसलिए हर शहर में CGHS facility वाले हॉस्पिटल हैं और काफ़ी अच्छे अच्छे और बहुत बड़े बड़े हॉस्पिटल भी CGHS facility से कवर्ड हैं। इनमें से किसी भी हॉस्पिटल में जाके आप अपना या फिर अपने डिपेंडेंट फैमिली मेम्बर्स का इलाज करवा सकते हो। फ्रेंड्स, इसके बाद में हम बात करते हैं वार्ड एंटाइटलमेंट की। मतलब अगर आप वहाँ पे एडमिट होते हो या फिर आपके फैमिली मेम्बर्स वहाँ पे किसी वजह से एडमिट होते हैं तो आपको कौन से वार्ड में ट्रीटमेंट मिलेगा। फ्रेंड्स, ये डिसाइड होता है बेसिक पे से। अगर आपकी बेसिक पे 47,600 तक है तो फ्रेंड्स आपको मिलेगा जनरल वार्ड। आपका जो रूम होगा उसमें नंबर ऑफ बेड्स कितने भी हो सकते हैं, 4 से 6, वो डिपेंड करता है हॉस्पिटल के ऊपर वहाँ पे कितने बेड उसने अरेंज करवाए हैं। और फिर अगर आपकी बेसिक पे हो जाती है 47,601 से लेके 63,100 के बीच में, तो फ्रेंड्स आप एंटाइटल हो जाएंगे सेमी प्राइवेट वार्ड के लिए, यानी कि आपको ऐसा वार्ड मिलेगा जहाँ पे आपके रूम में सिर्फ 2 पेशेंट होंगे। इसके बाद में फ्रेंड्स अगर आपकी बेसिक पे 63,100 से ऊपर चली जाती है तो आप एंटाइटल हो जाएंगे प्राइवेट वार्ड के लिए, यानी कि आपको जब आपका ट्रीटमेंट होगा और आपके फैमिली मेम्बर्स का ट्रीटमेंट होगा तो आपको प्राइवेट वार्ड मिलेगा और वहाँ पे आपको एक रूम मिलेगा जिस सारी फैसिलिटी उसमें अवेलेबल होती है। ये तो हो गई एंटाइटलमेंट की बात कि आप कौन से वार्ड में एडमिट करवा सकते हैं अपने फैमिली मेम्बर्स को या फिर किस वार्ड में आप इलाज ले सकते हैं। इसके बाद में फ्रेंड्स हम बात करते हैं बिलिंग प्रोसेस की, मतलब क्या आपको पैसा देना होगा, क्या बाद में बिल सबमिट करवाना होगा या फिर फ्री में इलाज होगा। तो फ्रेंड्स दो तरीके से इलाज होता है। पहले आप जाइए इलाज करवा लीजिए, उसका बिल आप पे करके आइए और जो बिल बनता है वो डिपार्टमेंट को सबमिट कीजिए, वहाँ से वो प्रोसेस हो जाएगा, मतलब आपके अकाउंट में वो सारा पैसा जो है वो डाल दिया जाएगा। फ्रेंड्स दूसरा तरीका है जिसका नाम है credit facility. Credit facility generally जब ली जाती है जब इलाज कुछ ज़्यादा सीरियस हो, जिसमें ज़्यादा अमाउंट का खर्चा आने वाला हो, तो आप अपने डिपार्टमेंट से परमिशन लेते हैं कि मुझे इलाज करवाना है और मेरे लिए उसके सफिशिएंट अमाउंट नहीं है, तो डिपार्टमेंट एक लेटर पे लिख के देता है हॉस्पिटल को कि आप इस पेशेंट का जितना भी इलाज हो वो करिए, जो भी आपका बिल होगा वो हॉस्पिटल डायरेक्टली सबमिट करेगा आपके डिपार्टमेंट को और डिपार्टमेंट डायरेक्टली पे कर देगा हॉस्पिटल को। मतलब इसमें आप इलाज करवाने के लिए जाते हैं वो क्रेडिट फैसिलिटी का लेटर के साथ में, आप हॉस्पिटल को वो लेटर देते हैं, आप अपना इलाज करवाते हैं और वापस आ जाते हैं। तो क्रेडिट फैसिलिटी अच्छी चीज़ है, बट इसके लिए डिपार्टमेंट से पहले परमिशन लेनी होती है। तो फ्रेंड्स सबसे लास्ट में हम बात कर लेते हैं कि क्या हम हमारा सभी इलाज, मतलब किसी भी तरीके की बीमारी हो, क्या हम इलाज करवा सकते हैं। हाँ, अगर हमें कोई भी तरीके की बीमारी हो हम हॉस्पिटल में इलाज करवा सकते हैं और वो CGHS facility के अंडर में कवर्ड होती है। कुछ ऐसी भी चीज़ें हैं जो हम हॉस्पिटल में इलाज करवाने के बाद में उनको रिम्बर्स नहीं करवा सकते। अगर आप डेंटिस्ट के पास जाते हैं, कुछ ऐसी प्रॉब्लम है, मतलब अगर आपके दांतों में कोई टेढ़े मेढ़े वाली प्रॉब्लम है, उसको आप ठीक करवाते हो, उन सब का रिम्बर्समेंट इसे नहीं मिलता है। अगर आपको कोई प्रॉब्लम है, सिकनेस है, तो सारी बीमारी इसमें कवर्ड है, ऐसी कोई भी चीज़ नहीं है जो इसमें कवर्ड नहीं हो। तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में बस इतना ही। मेरा ये वीडियो बनाने का मकसद ये था कि कई लोग बोल रहे हैं कि CGHS facility इस डिपार्टमेंट में मिलती है, तो CGHS facility को ध्यान में रखकर आप डिपार्टमेंट की प्रेफरेंस मत बदलना, क्योंकि CGHS facility आप किसी भी डिपार्टमेंट में जाएंगे तो CGHS facility आपको वहाँ पे मिलेगी। तो चलिए फ्रेंड्स आज के वीडियो में बस इतना ही। Signing off from YouTube channel technical vlogger. जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय।